Hello dear students, class eight, हम पाठ पढ़ रहे थे अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल्स, चतुर्भुजों को समझना। मैंने इससे के वीडियो में आपको Exercise 3.1 से कर समझाया था। Exercise 3.1 से मैंने आपको प्रश्न नंबर 1 और प्रश्न नंबर 2 समझाए थे, प्रश्न नंबर 1 प्रश्न नंबर 2 समझाए थे। और क्या मैं अब आज हम आपको इसके बारे में कुछ और पढ़ाएंगे। पाठ का नाम है चतुर्भुजों को समझना। तो मैंने आपको इसके बारे में कुछ चीज़ें कराई थी। मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ आज, पॉलीगन और क्वाड्रिलेटरल्स, बहुभुज और क्या चतुर्भुज के बारे में। तो मैंने आपको कहा था उस समय भी कि पॉलीगन बोलते हैं बहुभुज को। पॉलीगन मीन्स क्या होता है, a closed figure made of arms is a called polygon, कि केवल भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति को बहुभुज कहते हैं। भुजाओं से, ए क्लोज्ड फिगर मतलब बंद आकृति, मेड ऑफ आर्म्स भुजाओं से बनी हुई, is called a polygon, बहुभुज कहलाती है। यानी कि भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति को बहुभुज कहते हैं। मैंने आपको कहा था बहुभुज का ही एक घटक है चतुर्भुज, यानी क्वाड्रिलेटरल्स। तो यहाँ पर हम ये कहेंगे कि भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति को बहुभुज कहते हैं, पॉलीगन कहते हैं। तो बहुभुज मीन्स होता है कि भुजाओं से बनी होनी चाहिए। क्योंकि मैंने आपको इससे पहले पढ़ाया था कि भुजाओं से बनी हुई आकृति कैसी होती है, वक्र और बहुभुज के बारे में मैंने आपको समझाया था, कर्व और बहुभुज के बारे में समझाया था। यहाँ पर देखिए भुजाओं से बनी हुई मीन्स, देखिए आप सर भुजाओं से बनी हुई है। ये भुजाएं मीन्स क्या होती है, रेखाओं से बनी हुई, रेखा खंडों से बनी हुई, उसे हम कहते हैं क्या, भुजाओं से बनी हुई। रेखंड यानी कि भुजाएं कहलाते हैं, कहलाती है वो। तो देखिए यहाँ पे इनको देख रहे होंगे, देखो ये 1 2 3, इसमें 3 भुजाएं हैं, इसलिए क्या है, बहुभुज है, यानी कि पॉलीगन है। इसमें 1 2 3 4 भुजाएं हैं, इसमें 1 2 3 4 5 भुजाएं हैं, इसमें 1 2 3 4 5 6 भुजाएं हैं, इसमें 8 भुजाएं हैं। तो किसी में भुजाएं 3 है, किसी में 4 है, किसी में 5, किसी में 6, किसी में 8, किसी में उससे अधिक भी हो सकती हैं। तो मैंने आपको ये कहा कि भुजाओं से बनी हुई, चाहे भुजाएं 3 हो, 4 हो, चाहे 100 भुजाएं हो, भुजाओं से बनी बंद आकृति को कहते हैं पॉलीगन। ध्यान रहे वो आकृति बंद होनी चाहिए, नहीं कि यहाँ, यहाँ पर ऐसा कर रखा और अपने खुला हुआ है। अगर कहीं पर बहुभुज खुला हुआ है हम उसे पॉलीगन नहीं कहेंगे। भुजाओं से बनी होनी चाहिए, यानी इन रेखाखंडों से बनी होनी चाहिए और बंद होनी चाहिए, पूरी क्लोज्ड। यहाँ पर क्लोज लिखना जरूरी है, एक क्लोज्ड फिगर यानी कि बंद आकृति। तो यहाँ पर अगर ये बहुभुज यहाँ पर खुला हुआ है तो इसको हम बहुभुज नहीं कहेंगे, ये केवल एक कर्व है, सिर्फ एक वक्र है वो, लेकिन भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति को कहते हैं हम बहुभुज। इसलिए आप परिभाषा लिखी हुई, आप इसको लिखेंगे फिर कॉपी में आज पॉलीगन लिखेंगे। A closed figure made of arms is called a polygon. A closed figure, एक बंद आकृति, मेड ऑफ आर्म्स भुजाओं से बनी हुई, is called a polygon, बहुभुज कहलाती है। तो भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति बहुभुज कहलाती है। तो यहाँ पर ये बहुभुज नहीं है, लेकिन ये सारे के सारे क्या हैं, बहुभुज हैं। ध्यान रहे बहुभुज में होता है बहुभुज, कई भुजाएं। तो मैंने आपको ये भी कहा था उस समय पहले के वीडियो में कि बहुभुज में कम से कम भुजाएं होती हैं तीन, तीन भुजाओं से कम भुजाओं वाला कोई बहुभुज नहीं होता है। क्योंकि अगर हम दो भुजाओं से बहुभुज बनाएंगे तो दो भुजाओं से बना बहुभुज क्या बंद नहीं हो पाएगा। देखो ये है, ये बंद नहीं हो पा रहा है। तो जब बहुभुज बंद हो ही नहीं पाएगा तो उसे बहुभुज कहेंगे नहीं। जब कोई आकृति जो है बंद नहीं हो पा रही है, यहाँ से खुला हुआ है, जब कोई आकृति खुला हुआ है तो उसे हम बहुभुज यानी पॉलीगन नहीं कहेंगे। और जब पॉलीगन नहीं है तो कोई बहुभुज नहीं है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बहुभुज में सबसे कम भुजाएं कितनी होती है, तीन।
और अधिक कितनी होती हैं? अधिक की कोई सीमा नहीं है, अधिक जो है उसमें हजारों लाखों अरबों भी हो सकती हैं, लेकिन सबसे कम भुजाएं कितनी होती है? तीन। तो अब यहाँ पे अलग नाम है, चूंकि ये सारे पॉलीगन हैं, ये सारे क्या हैं? चतुर सॉरी पॉलीगन यानी कि बहुभुज हैं। इन बहुभुजों के अलग नाम है, यानी कि तीन भुजाओं वाला बहुभुज है तो त्रिभुज ट्रायंगल, चार भुजाओं वाला बहुभुज है चतुर्भुज यानी क्वाड्रिलेटरल्स, पांच भुजाओं वाला बहुभुज है यानी कि पेंटागन यानी कि पंचभुज, छह भुजाओं वाला बहुभुज है यानी कि षड्भुज, षड्भुज यानी कि हेक्सागन। अब ऐसे ही जो आठ भुजाओं वाला बहुभुज है तो अष्टभुज यानी इसे क्या कहेंगे? ऑक्टागन कहेंगे। तो मैंने आपको ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल्स, पेंटागन, हेक्सागन और उसके बाद क्या कहा? ऑक्टागन। और क्या होता है, मैंने बनाए नहीं बनाए नहीं यहाँ पे सात सात भुजाओं वाला हेप्टागन। तो यहाँ पर जो भी है त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज जो भी है, तो ये सारे नाम अलग हैं इसकी। चूंकि इसमें भुजाएं तीन हैं तो ट्रायंगल, भुजाएं चार है तो क्वाड्रिलेटरल्स, भुजाएं पाँच है तो क्या पेंटागन पंचभुज, भुजाएं छः है तो षड्भुज यानी कि हेक्सागन, भुजाएं आठ है तो क्या अष्टभुज यानी कि ऑक्टागन, भुजाएं दस है तो क्या डेकागन यानी कि दस भुज। तो यहाँ पे जो है ये सारे बहुभुज कहलाते हैं और उनके अलग नाम रखे गए भुजाओं के अनुसार। अब यहाँ पर लिखा गया क्वाड्रिलेटरल्स यानी कि चतुर्भुज, इनमें से इसको लिया मैंने चतुर्भुज। हमें यहाँ पर पढ़ना है मेन रूप से चतुर्भुज के बारे में। मैंने आपको ये भी कहा था इससे पहले के वीडियो में कि इन सब में क्या होती है, इन सब में होती है क्या विकर्ण। चतुर्भुज में होते हैं दो विकर्ण, षड्भुज में इसको मिला करके देखेंगे छः सात विकर्ण होते हैं। ऐसे ट्रायंगल में कोई विकर्ण नहीं होता है। तो उसको विकर्ण को हम बाद में इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे कैसे कैसे विकर्ण होते हैं। अब देखिए क्वाड्रिलेटरल्स में चतुर्भुज, हमें यही पार्ट पढ़ना है चतुर्भुज के बारे में। A closed figure made of four arms is called a quadrilaterals. भुजाओं, चार भुजाओं से बनी बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। ए क्लोज्ड फिगर, चार भुजाओं से, क्लोज्ड फिगर माना बंद आकृति, मेड ऑफ फोर आर्म्स, चार भुजाओं से बनी हुई, मेड मीन्स बनी हुई, ऑफ फोर आर्म्स चार भुजाओं से बनी हुई, कॉल्ड ए क्वाड्रिलेटरल्स चतुर्भुज कहलाती है। चार भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति चतुर्भुज कहलाती है। ध्यान नहीं रहे, आकृति का बंद होना जरूरी है। जब आकृति बंद नहीं होगी तो बहुभुज नहीं होगा, बहुभुज नहीं होगा तो चतुर्भुज भी नहीं होगा, क्योंकि चतुर्भुज भी एक बहुभुज ही होता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं? चतुर्भुज कहते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए, एक दो तीन चार, भुजाएं चार हैं और आकृति क्या है? बंद है। भुजाएं एक दो तीन चार, भुजाएं चार हैं, वन टू थ्री फोर, यहाँ भी फोर आर्म्स हैं। तो चार भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। तो यहाँ पर चार भुजाएं, एक दो तीन चार, ध्यान रहे। अब मैंने आपको ये कहा, अगर ये क्वाड्रिलेटरल्स है, अगर इसमें फोर साइड हैं, तो जिस बहुभुज में चार भुजाएं होंगी उसमें चार शीर्ष भी होंगे और चार कोण भी होंगे। जिस बहुभुज में पांच भुजाएं होंगी यहाँ की तरह, उसमें पांच कोण भी होंगे, पांच शीर्ष भी होंगे। अगर उसमें छह भुजाएं हैं तो छह शीर्ष भी हैं, छह कोण भी हैं। उसमें आठ भुजाएं हैं तो आठ शीर्ष भी हैं और आठ क्या कोण भी हैं। जितनी भुजाएं होती हैं बहुभुज में उतने उसके क्या होते हैं, एंगल भी होते हैं, यानी कोण भी होते हैं। चूंकि ये क्वाड्रिलेटरल्स है, चतुर्भुज है, तो इसमें भुजाएं भी चार होंगी, कोण भी क्या होंगे, चार होंगे। जैसे यहाँ पर है एक दो तीन चार, चार भुजाएं हैं, कोण भी चार हैं, एक कोण ये है, एक कोण यह है दो, एक कोण यह है तीन, एक कोण यह है क्या चार। बस यहाँ भी चार, एक, एक दो तीन चार भुजाएं हैं, एक दो तीन चार, चार क्या है इसके कोण है। बस यहाँ भी जो है एक कोण ये है, एक कोण ये है दो, एक कोण ये है तीन और एक कोण ये है क्या चार। इसमें भी क्या है चार कोण है, क्योंकि भुजाएं भी कितनी है चार हैं। अब मैंने आपको ये कहा था कि क्वाड्रिलेटरल्स में होते हैं क्या, दो विकर्ण भी होते हैं, डायगोनल। डायगोनल बहुत आवश्यक चीज़ है होती है। तो यहाँ देखिए सामने के शीर्ष मिलाइए, ये कहा था मैंने आपको, हम जब किसी चतुर्भुज के आमने सामने के शीर्ष को मिलाते हैं उसे कहते हैं उस चतुर्भुज का क्या विकर्ण, यानी कि डायगोनल। तो यहाँ पर देखिए इसमें भुजाएं चार हैं, कोण भी चार हैं, लेकिन कितने विकर्ण हैं, दो विकर्ण हैं। यहाँ देखिए एक विकर्ण ये मिलाइए, एक विकर्ण ये मिलाइए, इन्हें बोलते हैं एक विकर्ण या डायगोनल। तो क्वाड्रिलेटरल्स में जो है क्या होती हैं, quadrilaterals has four sides, four sides, four angle and two diagonals. A quadrilaterals has four side, four angle and two diagonal. चतुर्भुज में क्या होती है, चार भुजाएं होती हैं, चार कोण होते हैं और दो क्या होते हैं, विकर्ण होते हैं। तो यहाँ देखिए एक इसको मिलाइए सामने के शीर्ष को, एक इसको मिलाइए सामने के शीर्ष को, तो ये चतुर्भुज के हमने क्या बना, दो क्या बना दिए, विकर्ण बना दिए। तो मैंने आपको ये कहा चतुर्भुज में जो है विकर्ण कितने होते हैं, डायगोनल कितने होते हैं, दो विकर्ण होते हैं, ठीक है ना। अब देखिए, अब मैंने आपको पॉलीगन की बात कराई थी, पॉलीगन दो प्रकार के हैं, कॉन्वेक्स और कॉनकेव पॉलीगन। ये मैंने आपको पहले कराया था, उत्तल और अवतल बहुभुज। बहुभुज आप समझ गए होंगे, बहुभुज में भुजाएं दो, सॉरी दो नहीं, तीन चार पाँच छः या उससे अधिक भी हो सकती हैं। तो यहाँ देखिए मैंने आपको ये कहा था, जिस बहुभुज के विकर्ण, जिस बहुभुज के विकर्ण बहुभुज के अंदर बन रहे हों उन्हें हम कहेंगे उत्तल बहुभुज, और जिन बहुभुज के विकर्ण बहुभुज के बाहर बन रहे हैं उन्हें कहते हैं हम क्या, अवतल बहुभुज। तो मैंने आपको विस्तार से कराया था। अब मैं आपको ये भी समझा रहा हूँ रेगुलर और irregular polygon, regular and irregular polygon, सम और विषम बहुभुज। ध्यान रहे सम और विषम। सम मीन्स क्या होता है, पॉलीगन बहुभुज आप जानते हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था जिस बहुभुज में चाहे भुजाएं उसमें चार हैं, भुजाएं तीन हैं, चार है, पाँच है, छः है, दस है, सौ है, जितने भी भुजाएं हैं, अगर बहुभुज की सभी भुजाएं बराबर हों, ये तीनों भुजाएं बराबर हैं, यहाँ पर चारों भुजाएं बराबर हैं, कहीं पर पाँच है तो पांचों बराबर हैं, कहीं पर छः तो छः को छः बराबर हैं, तो जिस बहुभुज की, जिस पॉलीगन की सभी भुजाएं, चाहे कितनी भुजाएं हैं, अगर बराबर हैं उन्हें कहते हैं रेगुलर पॉलीगन, रेगुलर पॉलीगन। लेकिन जिस बहुभुज की सभी भुजाएं बराबर नहीं हैं, अलग अलग माप की हैं, उसे कहते हैं हम क्या, इरेगुलर पॉलीगन, यानी कि विषम बहुभुज। देखिए यहाँ पर देखिए ये दो कैसे कैसे हैं, रेगुलर पॉलीगन है यानी तीनों भुजाएं बराबर हैं, यहाँ पर एक दो तीन चार चारों भुजाएं बराबर हैं तो रेगुलर पॉलीगन है, और ये दोनों के दोनों क्या है, इरेगुलर पॉलीगन है, क्योंकि दोनों की भुजाएं बराबर नहीं है। तो बहुभुज की सभी भुजाएं बराबर होंगी तो रेगुलर पॉलीगन कहलाएगा, यानी कि सम बहुभुज कहलाएगा, और अगर सभी भुजाएं बराबर नहीं है तो उसे कहेंगे क्या, इरेगुलर पॉलीगन, यानी कि विषम बहुभुज। अब मैं आपको आज कर रहा हूँ प्रश्न नंबर, प्रश्न नंबर फोर कर रहा हूँ सीधे, प्रश्न नंबर चार करना है आपको सीधे। एग्जामाइन द टेबल, इस टेबल को एग्जामाइन कीजिए, इस टेबल को देखिए, इस टेबल को समझिए। Examine the table, each figure is divided into triangle and the sum of the angles deducted from. अच्छा मैं आपको इसको अलग से समझा रहा हूँ। इस टेबल को देखिए, टेबल में क्या दिया गया है, figure, sides, angle, angle sum. Figure में से चित्र दे रखे हैं, साइड में से क्या है, भुजाएं कितनी है, साइड में से भुजाएं कितनी हैं, और एंगल सम कोणों का योग, कोण योग, कोणों का योग। देखिए त्रिभुज है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180। ये आप Class 7 में पढ़ चुके हैं। त्रिभुज के जो ट्रायंगल है इसमें 1 2 3 भुजाएं हैं तो ट्रायंगल है। भुजाएं 4 हैं तो क्या क्वाड्रिलेटरल्स है, भुजाएं 5 तो क्या है पेंटागन है, भुजाएं 6 हैं तो क्या है हेक्सागन है। ऐसे अन्य भुजाएं भी होती हैं। अब मैंने आपको ये समझाना है कि कोई बहुभुज हो, चाहे वो ट्रायंगल हो, क्वाड्रिलेटरल्स हो, पेंटागन हो या कोई भी अन्य ऑक्टागन हो, उनके सभी कोणों का कितना होता है। पहले तो मैं आपको ये भी समझाया था अभी कि कोई भी बहुभुज हो, अगर उसमें भुजाएं 3 हैं तो कोण भी 3 होंगे, भुजाएं 1 2 3, भुजाएं 4 हैं तो कोण भी 4 होंगे, भुजाएं 5 हैं तो कोण भी 5 होंगे, भुजाएं 6 हैं तो कोण भी क्या होंगे, 6 ही होंगे। तो यहाँ पर ठीक है। तो साइड देखिए 3 भुजाएं हैं, तो अगर 3, इसका मतलब 3 कोण भी होंगे, तो किसी भी बहुभुज में ये त्रिभुज है, ट्रायंगल है, क्योंकि भुजाएं 3 है तो ट्रायंगल है। इस ट्रायंगल में भुजाएं 3 हैं, ट्रायंगल नाम है इसका। तो किसी ट्रायंगल के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180। ध्यान रहे तीनों कोणों का योग का मैंने, भुजाएं का मैंने कोणों का योग, एंगल एन कोणों का कितना का मैंने 180। यह चतुर्भुज क्वाड्रिलेटरल, चतुर्भुज के चारों कोणों का कितना होता है 360। आपको याद रखना है किसी चतुर्भुज त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है, पंचभुज के पांचों कोणों का योग 540 होता है, षड्भुज के छह कोणों कितना होता है 720 अंश होता है। कैसे निकालेंगे इसको हम देखिए उस टेबल से ज़्यादा अच्छे ढंग से आपको यहाँ पर समझ में आएगा। What can you say about the angle sum of convex polygon with number of side, कि ये कह रहा है कि what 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 can you say about the angle sum, आप किसी कोणों के योग के बारे में क्या कह सकते हैं ऑफ कॉन्वेक्स पॉलीगन, उत्तल बहुभुज के, आप किसी उत्तल बहुभुज के कोणों के योग के बारे में क्या कह सकते हैं जिसकी भुजाएं हैं, जिनमें भुजाएं कितनी हैं, 7 भुजाएं हैं, यानी कि सप्तभुज है, 8 भुजाएं हैं यानी कि अष्टभुज है, 10 भुजाएं हैं यानी 10 भुज है, एन भुजाएं में से वो एन भुजाओं वाला है। इसमें एन में से कितनी भुजाएं हो सकती हैं, 22, 30, 50, 100, 1000, लाख जो भी है। तो यहाँ पर इसने ये कहा यदि भुजाएं 7 हैं तो उसका कोणों का योग कितना होगा, भुजाएं 8 हैं तो कोणों का योग कितना होगा, भुजाएं 10 हैं तो कोणों का योग कितना होगा, भुजाएं एन है तो कोणों का योग कितना होगा। मीन्स मान लीजिए अगर भुजाएं 3 हैं, ध्यान सुनिए, मान लीजिए भुजाएं कितनी है, उसमें कोई भी आ, कोई भी पॉलीगन है उसमें भुजाएं कितनी है, 3 है, यानी कि ट्रायंगल है वो। ओके, अगर किसी पॉलीगन में 3 भुजाएं हैं तो कोणों का योग कितना होगा, 180 होता है। अगर भुजाएं 4 हैं तो कोणों का योग कितना होता है, 360 होता है। और वो कह रहा है कि अगर भुजाएं 7 हैं तो कोणों का योग कितना होगा, भुजाएं 8 हैं तो कोणों का योग कितना होगा, भुजाएं 9 हैं, 10 हैं, 11 हैं, 12 हैं, 20 हैं, 30 हैं या एन है तो कोणों का योग कितना होगा। तो हम इसको निकालने के लिए एक ट्रिक अपनाते हैं। ट्रिक कैसे करते हैं देखिए, मान लीजिए एग्जाम्पल लिखा मेरा यहाँ पे प्रश्न नंबर, इस प्रश्न इस प्रश्न के बारे में, साइड्स है 3, अगर भुजाएं 3 हैं यानी वो ट्रायंगल है, अगर भुजाएं 3 हैं तो एंजल सम कोणों का योग कितना होगा, एंजल सम मीन्स कोण योग, कोणों का योग। अगर किसी बहुभुज में, किसी पॉलीगन में भुजाएं कितनी है, 3 है, यानी वो ट्रायंगल है, त्रिभुज है, तो उसके कोणों का कितना होगा। हम जानते हैं कि त्रिभुज के कोणों का योग 180 अंश होता है।
माना हमें याद नहीं है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। आपको करना क्या है कि उसमें भुजाएं तीन, हम क्या करेंगे, तीन में करेंगे दो कम, जितनी भुजाएं होंगी उसमें दो कम करना और उसको मल्टीप्लाई करना है 180 से, 180 डिग्री से। इसका सूत्र है ये। अगर भुजाएं 10 हैं तो 10 में दो घटाइए और एक सौ अस्सी से क्या कीजिए, गुणा कीजिए। भुजाएं 9 हैं, अगर भुजाओं की संख्या 9 है तो कोणों का योग कितना होगा, 9 में पहले दो घटाइए और एक सौ अस्सी गुणा कीजिए। हर जितनी भी उसमें भुजाएं होंगी बहुभुज में उसमें दो घटाना है और 180 से मल्टीप्लाई करना है, जो आएगा वो उस बहुभुज के सभी कोणों का योग होगा। तो अब देखिए मानो त्रिभुज है, आप जानते हैं कि इसके कोणों का एक सौ अस्सी होता है, मानो आपको पता नहीं है, आप कैसे निकालेंगे, बराबर पहले घटाइए इसको, घटाइए, तीन से दो गया, एक गुणा गई क्या एक सौ अस्सी, कितना बराबर क्या एक सौ अस्सी डिग्री, वन एटी डिग्री। मान लीजिए दूसरा प्रश्न मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, भुजाएं चार हैं तो कोण योग कितना होगा, उसके कोणों का योग कितना होगा। देखिए अब पहले आप समझ गए होंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है, ये आपने पहले, आपको पहले से पता है, हमने इसको प्रूव कर दिया। चतुर्भुज में भुजाओं का योग, भुजाओं सॉरी चतुर्भुज में कोणों का कितना होता है 360। तो हम आप देखेंगे कैसे होता है। भुजाएं कितनी होती है क्वाड्रिलेटरल्स में, 4, साइड्स उसकी 4 हैं, तो कोणों का कितना होगा, 4 में 2 कम कीजिए पहले और मल्टीप्लाई कीजिए इसको क्या 180 से, कितना होगा, 4 से घटाइए 2 कितना हुआ 2, और गुणा कितना है 180 डिग्री, कितना हुआ 360 डिग्री। तो हम समझ गए कि अगर जिस पॉलीगन में 4 साइड हैं उसमें कोणों का कितना होगा, चारों कोणों का कितना होगा 360, क्योंकि भुजाएं 4 हैं तो कोण भी 4 होंगे, भुजाएं 3 हैं तो कोण भी 3 होंगे। मैंने आपको कई बार कह दिया, अब भुजाएं 4 हैं तो कोण भी क्या होंगे, 4 होंगे, और चारों कोणों का भी कितना होगा 360। मान लीजिए एग्जाम्पल और लिख रहा हूं मैं, मान लीजिए उस बहुभुज में भुजाएं 8 हैं, वो अष्टभुज है यानी कि वो ऑक्टागन है, तो ऑक्टागन में भुजाएं 8 हैं, कोण भी 8 होंगे। अब उन आठों कोणों का जो कितना होगा हम कैसे करेंगे, 8 में घटाइए 2, यहाँ की तरह यहाँ की तरह, 8 में घटाइए 2, उसको मल्टीप्लाई कीजिए किससे, 180 डिग्री से मल्टीप्लाई कीजिए। पहले घटाएंगे क्योंकि ब्रैकेट्स लगा हुआ है, 8 से 2 घटाइए कितना हुआ 6, मल्टीप्लाई कितना गया 180 डिग्री, और उसको गुणा कीजिए वन वन टेन एटी डिग्री, एक हज़ार अस्सी डिग्री, यानी कि किसी अष्टभुज के, किसी ऑक्टागन के सभी आठों कोणों का योग कितना होगा 1080 डिग्री होगा। तो ऐसे जो किताब में लिखे हुए हैं उसने हम इसका भी निकाल सकते हैं। अब इसी प्रश्न को यहाँ कह रहा है कि यदि भुजाओं की संख्या 7 है, 8 है, 10 है या एन है तो उनके कोणों का योग कितना होगा। What can you say about the angle sum of a convex polygons with numbers of side, कि आप भुजाओं, आप जो है कोणों के योग के बारे में क्या कह सकते हैं जिनकी भुजाओं की संख्या कितनी हो, पहला 7 हो, बी 8 हो, सी 10 हो और डी क्या हो, एन हो। तो आप देखिए जो, जो निम्ना का पहला है भुजाओं की संख्या कितनी है 7, number of side equal to 7, और एंगल सम कितना होगा 7 माइनस 2, पहले हम 2 कम करेंगे मल्टीप्लाई 180 डिग्री। देखिए ये करेंगे प्रश्न नंबर 4 का ए, नंबर ऑफ साइड्स, भुजाओं की संख्या कितनी है? सात है। जैसे पहला प्रश्न का भी है, भुजाओं की संख्या प्रश्न चौथे का ए है ये। भुजाओं की संख्या आपको टेबल नहीं बनानी है, सीधा आपको ये करना है। भुजाओं की संख्या सात है, कोणों का योग सम ऑफ एंगल या एंगल सम कितना होगा, मैंने आपको अभी समझाया था, seven minus two multiply one eighty degree. जो भुजाएं हैं उसमें दो कम कर दो और गुणा करो 180 अंश से, बराबर सात दो बढ़ाओ पाँच गुणा गई क्या 180 बराबर कितना हो गया अठारह पंजे नब्बे, यानी कि 900 डिग्री। तो ऐसे प्रश्न दो में कितना आठ है, numbers of side eight, angle sum equal to eight minus two multiply one eighty degree, आठ दो बढ़ाओ छः गुणा एक सौ अस्सी डिग्री और गुणा करके क्या आएगा एक हज़ार अस्सी डिग्री। ऐसे आप बी और सी भी कर सकते हैं। और डी है मान लो नंबर्स ऑफ साइड्स एन, ये इसने कहा था एन भुजाएं हैं, तो कैसे करेंगे, numbers of side N angle sum, कोणों का योग एंगल सम इक्वल टू जो भुजाएं हैं उसमें दो कम कर दो ब्रैकेट्स में और गुणा गई क्या 180 से गुणा कर दो। तो इसका आंसर ये होगा, क्योंकि एन का मान हम जानते नहीं है, एन का मान अगर सात है, आठ है, दो है, दस है, तीन है, जो भी है उसको रखेंगे तो उसको हम कैसे करेंगे मैं आपको समझा दिया है। इसका आंसर क्या यही रहेगा। तो हम किस प्रकार से किसी बहुभुज के हम बोल सकते हैं, यदि किसी बहुभुज में बीस भुजाएं हैं तो उसके कोणों का कितना होगा, बीस कोणों का कितना होगा, बीस में तो कम करो अठारह, अठारह गुणा करो क्या एक सौ अस्सी, जो गुणा करके आएगा वही उस बहुभुज के सभी कोणों का योग होगा। होमवर्क में प्रश्न नंबर चार करना है, टेबल को बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप प्रश्न नंबर चार में सीधे से करेंगे कि भुजाएं सात हैं, आठ हैं, दस हैं, तो उनके कोणों का कितना होगा। अब नेक्स्ट है question number five, what is regular polygon, कि रेगुलर पॉलीगन किसे कहते हैं, समबहुभुज किसे कहते हैं। तो इसका आंसर है ये लिखा हुआ मेरा, रेगुलर पॉलीगन समबहुभुज, a polygon whose all sides and all angles are equal is called regular polygon. एक बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर होते हैं उन्हें हम रेगुलर पॉलीगन कहते हैं। ए पॉलीगन एक बहुभुज हुज ऑल साइड जिसकी सभी भुजाएं एंड ऑल एंगल्स सभी कोण आर इक्वल, इक्वल होते हैं, बराबर होते हैं, is called regular polygon, उसे रेगुलर पॉलीगन कहते हैं। जिस बहुभुज की सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर हों उन्हें रेगुलर पॉलीगन कहते हैं। और जिस बहुभुज की भुजाएं और कोण बराबर नहीं होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, इरेगुलर पॉलीगन, जो मैंने आपको इससे पहले भी कहा था। तो कोई बहुभुज माना उसमें भुजाएं चाहे तीन हो, चाहे चार हो, चाहे छः हो, चाहे दस हो, चाहे बीस हो, चाहे कितनी भी भुजाएं हों, अगर सभी भुजाएं बराबर हैं तो उन्हें हम क्या कहेंगे, रेगुलर पॉलीगन कहेंगे। जैसे मैंने आपको पहले कहा था ट्रायंगल है, ट्रायंगल में तीनों भुजाएं बराबर है तो उसको क्या कहेंगे, समबाहुभुज, माना सम समबाहु त्रिभुज। अगर त्रिभुज है, त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर हैं, उसे हम क्या कहेंगे, समबाहु त्रिभुज। आपने पढ़ा है इससे पहले क्लास सेवन में, इक्विलेटरल ट्रायंगल। अगर चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर हैं तो सम चतुर्भुज, पंचभुज की पांचों भुजाएं बराबर हैं तो सम पंचभुज, अष्टभुज की आठों भुजाएं बराबर हैं तो सम अष्टभुज, ऐसे षड्भुज की छह भुजाएं बराबर हैं तो सम षड्भुज। तो हम उसके आगे सम लगाते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में क्या कहते हैं, माना ट्रायंगल है, ट्रायंगल में अगर तीनों भुजाएं बराबर हैं तो क्या समबाहु त्रिभुज यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल। अगर चतुर्भुज में चारों भुजाएं बराबर हैं तो क्या कहेंगे, सम चतुर्भुज यानी कि रोम्बस, उसको हम रोम्बस कहते हैं। आपने क्लास सेवन पढ़ा हुआ है। अगर ऐसे ही जो है चतुर पंचभुज की पांचों भुजाएं बराबर हैं तो रेगुलर सॉरी सम पंचभुज यानी कि रेगुलर पेंटागन, रेगुलर पेंटागन। षटभुज की छह भुजाएं बराबर हैं तो क्या कहेंगे? सम षटभुज यानी कि रेगुलर हेक्सागन। ऐसे सप्तभुज की सतह भुजाएं बराबर है तो क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? सम सप्तभुज। इंग्लिश में क्या कहेंगे? रेगुलर हेप्टागन। अष्टभुज की आठ आठों भुजाएं बराबर है तो क्या कहेंगे? सम अष्टभुज यानी कि रेगुलर ऑक्टागन। ऐसे ही अन्य को भी हम कहेंगे। तो यहाँ पर आप इसकी परिभाषा लिख दीजिए यहाँ से, a polygon whose all sides and all all angles are equal is called regular polygon. और इसके आगे उसने प्रश्न में भी जोड़ा है what is regular polygon, आपने इसको लिख दिया, मैंने आपको समझाया था। State the name of a regular polygon of, कि रेगुलर पॉलीगन का नाम बताइए यदि उसमें थ्री साइड्स हैं, दूसरा फोर साइड्स हैं, तीसरा सिक्स साइड्स हैं, उस रेगुलर पॉलीगन का नाम बताइए यदि तीनों भुजाएं बराबर हैं, चारों भुजाएं बराबर हैं और छः छः के छः भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं। यदि उसकी जो है तीन भुजाएं बराबर हैं तो समबाहु त्रिभुज मैंने भी आपको समझाया था, उसमें कहेंगे इंग्लिश में क्या, इक्विलेटरल ट्रायंगल। ये चारों भुजाएं बराबर हैं तो क्या कहेंगे, रोमस। ये छह भुजाएं बराबर तो क्या कहेंगे, रेगुलर हेक्सागन। ऐसे ही अन्य अगर सात भुजाएं बराबर तो क्या कहेंगे, रेगुलर हेप्टागन। ऐसे आठ भुजाएं बराबर तो क्या कहेंगे, रेगुलर ऑक्टागन। इस तरह से उनका नाम कहेंगे। तो आप प्रश्न नंबर आपको चार भी करना है फेयर कॉपी में और प्रश्न नंबर पाँच भी करना है फेयर कॉपी में पूरे विस्तार से। और प्रश्न नंबर छः को मैं अगले दिन कराऊंगा आपको। तब तक के लिए गुड बाय।